कल रात में सडनली मुझे बहुत से एसएमएस आने लगे, जिसके कारण मैं थोड़ा बहुत डर सा गया था कि ये क्या हो रहा है, शायद कोई हैकिंग वैकिंग तो नहीं है। लेकिन मैंने ठीक से इसे देखा तो ये सारे एप्लीकेशन के OTP थे। लेकिन ऐसा नहीं है कि एप्लीकेशन के थ्रू फ़ोन का एक्सेस नहीं लिया जा सकता है या फिर हैक नहीं हो सकता है। इसमें डर है कि आपका फ़ोन हैक हो सकता है, आपके जीमेल आईडी भी हैक हो सकते हैं। लेकिन मैंने इस पर थोड़े बहुत रिसर्च करा और फाइनली मुझे पता चल गया ये एक्चुअली में है क्या। तो देखो, एक्चुअली में इस चीज़ को मैं बताऊँ तो ये एक प्रैंक है। प्रैंक कैसे है, लेकिन अगर आप किसी भी पार्टिकुलर एसएमएस को ओपन करके देखेंगे तो ये भी एक ऑफिशियल वेबसाइट से भेजा जा रहा है, जैसे एम एस टॉप या फिर ओके क्रेडिट, डोमिनोज या फ्लिपकार्ट। ये सारे OTP वर्किंग है। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ फ्रॉड करके भेजा गया है। अगर आप इस OTP से फ्लिपकार्ट को लॉगिन करते हो अपने नंबर से तो सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। लेकिन एक्चुअली में ये क्या है, एक फ्रॉड है, एक स्पैम है। और ये कैसे किया जाता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ और साथ में इसके सॉल्यूशन क्या है। तो देखो, आपके फ्रेंड्स या फैमिली में किसी के पास आपका फ़ोन नंबर तो होगा और ये एक एप्लीकेशन के थ्रू एसएमएस बम्बार्ड किया जाता है। बचपन में हम लोग भी बहुत से ऐसे कारनामे किए होंगे कि किसी को बहुत सारे टेक्स्ट एसएमएस भेज दिए, उसको पता तक ना चले, लेकिन आपको एक हैकिंग की तरह लगेगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर घबराए हुए हो आप तो ये हैक नहीं होगा। और ये कब तक हैक नहीं होगा, जब तक आप इस OTP को किसी का साथ शेयर नहीं करो। तो चलो मैं बता देता हूँ एक्चुअली में होता क्या है इसे। तो देखो, ये एक एप्लीकेशन होता है। एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस प्रकार से होगा। मैं आपको एप्लीकेशन के बारे में नहीं बताऊंगा, क्योंकि अगर मैं आपको इस एप्लीकेशन के बारे में बता दिया तो आप भी इसका मिसयूज करोगे। जैसे किसी को इस एप्लीकेशन के बारे में पहले से पता है और वो मेरे साथ मिसयूज कर रहा है। तो सिंपल सी यहाँ से आप किसी भी पार्टिकुलर पर्सन का नंबर डालोगे और यहाँ से अपना काउंट डालोगे कि कितने टाइम्स, अगर फिफ्टी टाइम्स चाहते हो तो फिफ्टी टाइम्स। और उसके बाद यहाँ से जैसे ही बॉम्बिट पे टैप करोगे उसके एसएमएस पे, जैसे हम लोग के फ़ोन में एसएमएस आ रहा है OTP, वैसा वाला चला जाएगा। लेकिन यहाँ से आप चाहो तो एसएमएस भी भेज सकते हो, खुद से लिखा हुआ एसएमएस भेज सकते हो, ईमेल भी सेंड कर सकते हो, या फिर इवन व्हाट्सएप पे भी स्पैम कर सकते हो। हर चीज़ इस एप्लीकेशन के थ्रू आप कर सकते हो। मैं इस एप्लीकेशन के बारे में इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि आप इसे चाहोगे तो मिसयूज करने लगोगे। लेकिन चलो अब मैं इसके कुछ सॉल्यूशन के बारे में आपको बता दूँ। तो इसका सॉल्यूशन एक हो सकता है कि आपको एसएमएस में जाना है और जितने भी आपको एसएमएस आ रहे हैं उसको बंद करना होगा, या फिर एसएमएस फ्रॉम स्ट्रेंजर आपको जा कर के बंद करना होगा। लेकिन इससे घाटे ये होंगे, मैं बंद इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि कोई फ्रेंड ही होगा जो मेरे साथ प्रैंक कर रहा है। बस आपको अपने फ्रेंड से कॉन्टैक्ट करना है और वो आपको एसएमएस बंद कर देगा भेजना। लेकिन मैं इसलिए स्ट्रेंजर वाले एसएमएस को बंद नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अगर मैं इसे बंद कर दूंगा तो इंपॉर्टेंट मैसेज भी मुझे नहीं आएंगे और साथ में अगर मैं किसी चीज़ में लॉगिन करना चाहूँ तो OTP भी नहीं आएगा। तो एक्चुअली में आपको इसको बंद नहीं करना है, बस आपको अपने फ्रेंड्स से बोल देना है, जो भी आप जैसे जिस थ्रू से आप बताओ उसको कि हाँ ये प्रैंक करना बंद कर दो, और वो बंद कर देगा। और ये घबराने वाली बात नहीं है, बस आपको अपना OTP शेयर नहीं करना, फ़ोन किसी के साथ शेयर नहीं करना है और ये बिल्कुल भी सेफ है। तो अगर कोई एक्सेस ले लेता है फ्लिपकार्ट वगैरह तो उतना बड़ी बात नहीं है। तो बस आप समझ गए होंगे कि ये एक प्रैंक है, दूसरा कुछ नहीं। बस आपको इन चीज़ों को सिक्योर रखना है, सेफ रखना है, शेयर नहीं करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।